तो सुपर हीरोज की मूवीज और शोज हमारी लाइफ का बहुत बड़ा पार्ट बन चुके हैं। हम उनके लिए खुशी होते हैं और दुखी भी। हर कैरेक्टर अपने आप में अलग होता है और जब तक उन्हें अच्छी तरह पर्दे पर उतारा जाता है हम उन्हें पसंद भी करते हैं। और तो और आजकल अपन लोग विलेंस को भी अलग नजरिए से देखते हैं कि हर लड़ाई का कोई कारण है और हर विलन गलत नहीं होता, पर हर हीरो का एक सीक्रेट होता है जो उसके फैंस को यानी हमें भी नहीं पता होता। तो आज मैं शुरू करने वाला हूँ ऐसी ही कहानी जिसमें तुम अपने फेवरेट हीरोज को और करीब से जान पाओगे। मैं पहले ही बता दे रहा हूँ कि ये एक लंबी सीरीज होगी, तो हर एपिसोड के बाद कमेंट्स में अपने सवाल और अपने थॉट्स जरूर रखना। तो हेलो वेबटास्टिक फैंस, मेरा नाम है सत्यम मिश्रा और तुम चाहो तो मुझे प्यार से मिस्टर वेब भी बुला सकते हो। तो समय को सराखों पर रखते हुए शुरू करते हैं heroes in crisis. Booster Gold एक भविष्य से आया हीरो कॉफी पी रहा था और harley quin वहां पर पहुंच जाती है। उसके कपड़े फटे हुए थे और वो गुस्से में थी और बूस्टर गोल्ड बोलता है कि अब यहाँ फाइट होगी। harley quin अपने रिकॉर्डेड मैसेज में बताती है कि मैं harley quin हूँ और मुझे ये ट्रॉमा और सदमे जैसी चीजों पर भरोसा नहीं। पता है मैं सालों से ये लोगों की पटर पटर सुन के थक चुकी हूँ। मेरा ये, मेरा वो, मेरी मम्मी, मेरे पापा, ऐसे लोगों की सुननी नहीं चाहिए, ऐसे लोगों को पीटना चाहिए। पर ये बोलकर वो खुद अपना सर पकड़ लेती है। वापस कैफे में वो प्यार से बूस्टर गोल्ड के पास बैठ के खा पी रही थी और अचानक से वो चाकू उठाती है और गाना गाते हुए बूस्टर गोल्ड को मारने लगती है। उसके चाकू भोंकने लगती है। बूस्टर गोल्ड ब्लास्ट करके उसे दूर फेंक कर बोलता है, हार्ली प्लीज मैं तुम्हें चोट नहीं पहुंचाना चाहता। और हार्ली बोलती है कि गोल्डी तू मुझे चोट नहीं पहुंचाएगा, आज मैं तुझे पहुंचाऊंगी। इधर बैटमैन बोलता है कि मैं वहां पहुंच ही रहा हूं और वंडर वुमन बोलती है कि सुपरमैन को सब पता है क्योंकि सुपरमैन वहां पहुंच चुका था उसके फार्म पे जहां पे वो बड़ा हुआ था। वो जगह हीरोज की लाशों से भरी पड़ी थी। वहां हॉटस्पॉट था जिसने अपने एक इंटरव्यू में बोला था कि वो एक दिन इतना अच्छा हीरो बनेगा कि लोग उसके जाने के बाद उसके कैच फ्रेज को याद रखेंगे। पर सुपरमैन उसकी लाश देखकर घुटनों पर गिर जाता है। वो मर चुका था और सुपरमैन उसकी आखिरी बात भी याद नहीं कर पा रहा था। इधर बूस्टर गोल्ड लड़ना नहीं चाहता था लेकिन हार्ली उसे मारे जा रही थी। बूस्टर गोल्ड थक जाता है और उसे हॉल ऑफ जस्टिस की तरफ ले जाता है। सुपरमैन उड़ता हुआ घर के अंदर पहुंचता है और वहां वैली वेस्ट यानी दूसरे फ्लैश की लाश पड़ी थी दरवाजा खोलते ही। और अब वो घर एक सेंचुरी था जहां ये सारे हीरोज की बातें रिकॉर्ड होती थी कि वो क्या सोचते हैं ताकि दूसरे हीरोज उनकी हेल्प कर सकें। पर बैटमैन बोलता है कि कोई हीरो यहाँ सेंचुरी में ट्रीट होने आया था बाकी हीरोज के साथ, और फिर उस हीरो ने सारे अलग हीरोज को मार दिया। बदलाव के लिए जो हमारी उम्मीद थी वो वापस से बदले पर आकर खत्म हुई। यहाँ बूस्टर गोल्ड एक लेक के किनारे खून में गिरा था। वो बोलता है कि हम सब हीरोज वहाँ चोट खाए गिरे थे और फिर मैंने तुझे देखा बाकी हीरोज को चोट पहुंचाते हुए, उन्हें मारते हुए, और फिर मैं भागा एक कायर की तरह तुझसे दूर। और हार्ली बोलती है कि ना गोल्डी, मैंने उन्हें नहीं मारा, तूने मारा। बूस्टर गोल्ड अपने रिकॉर्डिंग में बोला था कि मैं हूँ बूस्टर गोल्ड, सबसे बड़ा हीरो, जिसके बारे में किसी ने नहीं सुना, और तुम हो सेंचुरी, एक रोबोट थेरेपिस्ट क्रिप्टोनियन टेक से बनी। तुम उन हीरोज की मदद करती हो जिन्होंने बहुत कुछ देखा है या किया है। हम सब हीरोज हमेशा लड़ते रहते हैं, तो हम सब की हालत खराब है। तो हाँ, मैं तैयार हूँ, मदद करो मेरी। उस टाइम सेंचुरी में पॉइजन आईवी भी होती है और ये चीज किसी को नहीं पता थी क्योंकि वो एक विलेन थी, उसे वहां नहीं होना था, लेकिन हार्ली चुपके से उसे वहां ले आई थी क्योंकि उसे लगा था कि ये पॉइजन आईवी की मदद करेगी। पर वर्तमान में हार्ली प्रॉब्लम में थी, तो वो गई पेंगुइन के पास उसे छुपाने, क्योंकि उसे लगा कि सब उसे मारने आएंगे। अब बूस्टर गोल्ड ने जो कहा उसके बाद, क्योंकि उसकी बात कौन मानेगा। पर वहीं बैटमैन बोलता है कि सेंचुरी बनाई थी सबकी मदद करने को, उनकी शर्मनाक और दर्द भरी बातें बताने को। सारी इंफॉर्मेशन हाथों हाथ डिलीट हो जाती थी। पर सुपरमैन बोलता है कि मैं तुझे जानता हूँ बैटमैन, कोई पिछला दरवाजा जरूर होगा जहां से तू हर मुश्किल घड़ी के लिए उनकी इंफॉर्मेशन को यूज कर सके। बैटमैन बोलता है कि हाँ, मैं हमेशा तैयार रहता हूँ, पर इस बार नहीं था क्योंकि मैं भी इस सेंचुरी में आता रहता था बहुत बार। बैटमैन अपनी रिकॉर्डिंग में ज्यादा कुछ नहीं बोलता, बस इतना कि मैं कई लोगों को ट्रेन करता था मेरे साथ लड़ने को, वो मेरा परिवार बन जाते और फिर उनमें से कई मेरे सामने मारे गए हैं, मुझे माफ कर देना। तभी स्कीट बूस्टर गोल्ड को हील करके उसे वापस होश में लाता है। उसी की तरह फ्यूचर का एक रोबोट, और वो पूछता है कि बूस्टर हुआ क्या। बूस्टर बोलता है कि मैं सेंचुरी में था और वहां मैंने हार्ली को मारते हुए देखा, उसने सबको मार दिया और मुझे भी मारने की कोशिश की, या शायद मैंने सबको मार दिया। हार्ली इस टाइम पेंगुइन के अड्डे पर थी, लेकिन हीरोज ने उसे बिना किसी प्रॉब्लम के ढूंढ निकाला था। पर हार्ली जल्दी से वंडर वुमन के गले पड़ती है और बोलती है कि सेंचुरी में बहुत गलत हुआ, बूस्टर ने सबको मार दिया। मैं जानती हूँ कि तुम मुझ पर भरोसा नहीं करोगे, स्पेशली अब क्योंकि मैंने बूस्टर को मार दिया है। हार्ली बस वंडर वुमन का भरोसा जीत के उसका लासो चुरा लेती है। बैटमैन उसे पकड़ने जाता है, लेकिन वो पीछे कूद के लासो से बैटमैन की गर्दन पकड़ लेती है। सुपरमैन कुछ करता पर लासो की वजह से वो बैटमैन से सच उगलवाकर उसके पाउच से क्रिप्टोनाइट निकाल लेती है और सुपरमैन को दूर हटाते हुए वो वहां से कूद जाती है, ये बोलते हुए कि सच में ये सब बूस्टर ने किया है। वंडर वुमन की रिकॉर्डिंग, वो बोलती है कि बचपन में मुझे एक बुरा सपना आया, लेकिन मेरी माँ मेरी आवाज सुनकर भी मेरे पास नहीं आई, तो मैं खुद माँ के पास गई जो खून से लथपथ थी। सब उनका इलाज कर रहे थे, उनको तीर लगा था। मैं चुपचाप दरवाजा बंद करके अपने कमरे में आ गई। तो अगली कई रातों तक जब भी मुझे बुरे सपने आए तो मैंने खुद को कंट्रोल किया, क्योंकि दूसरे लोग मुझसे भी बुरे हालात में थे। तो तुम समझ सकते हो कि क्यों दूसरों को मुझसे ज्यादा जरूरत है इस सेंचुरी के टाइम की। इधर बूस्टर गोल्ड फ्लैश के पास आता है। वो फ्लैश से पूछने की कोशिश करता है कि क्या उसे कोई क्लूज मिले जिससे ये पता लग सके कि ये सब किसने किया है, पर फ्लैश कंफ्यूज था और गुंडों को मारने में बिजी था। स्टीक बोलता है कि उसे कुछ नहीं पता तो ज्यादा मत बताना।
पर बूस्टर गोल्ड बता देता है कि सेंचुरी पे सब मर चुके हैं, हार्ली ने या फिर मैंने उन्हें मारा है, जैसे आर्सेनल, ब्लू जाय और वैली। वैली का नाम सुनते ही फ्लैश का चेहरा बदल जाता है और वो वहां से भाग जाता है। स्टीक बोलता है कि शायद वो तेरी बात कंफर्म करने गया है। बूस्टर बोलता है कि उसे कितनी देर लगेगी। स्टीक बोलता है कि ज्यादा देर नहीं। तभी फ्लैश वहां आ जाता है और बिना रुके बूस्टर के पंच मारता है, ये बोलते हुए कि उसने क्या कर डाला। इधर harley quin एक ब्रिज के ऊपर थी, शांति से बोलते हुए गुलाब पानी में फेंकते हुए पॉइजन आईवी के लिए, मुझे किसी को तुम्हें चोट पहुंचाने नहीं देना चाहिए था, मुझे तुम्हें सेंचुरी में नहीं ले जाना चाहिए था, मुझे तुमसे प्यार करना ही नहीं चाहिए था, मुझे तुमसे मिलना ही नहीं चाहिए था, मुझे मिस्टर जे से प्यार नहीं करना चाहिए था, मुझे मिस्टर जे की मदद करनी ही नहीं चाहिए थी, मुझे किसी को भी खुद को चोट पहुंचाने नहीं देना चाहिए था। तभी लुइस लेन के पास एक फाइल आती है। वो फाइल इस मैसेज के साथ थी कि हमारे हीरोज हमसे राज छुपाते हैं, सेंचुरी से और ऐसे सच आते रहेंगे। कोई दी पुडलर्स नाम से उन रिकॉर्डेड मैसेजेस को लीक कर रहा था। अभी तक बस एक ही आई थी, आर्सेनल के वीडियो के साथ, जिसमें वो ड्रग्स लेने की बात कर रहा था। सुपरमैन की रिकॉर्डिंग। वो बोलता है कि मुझे किसी कंप्यूटर की जरूरत नहीं है थेरेपी के लिए, मैं क्लार्क केंट के नाम से बड़ा हुआ और फिर मुझे पता चला कि मेरा एक और परिवार भी है, पर किसी को पता ना चले इसलिए मैंने ये दो पहचान रखी। पर अगर इन दोनों में से एक भी थोड़ी अलग है तो मेरी असली पहचान कौन सी है, या फिर दोनों फेक हैं। हीरोज बनने के लिए तुम्हें परफेक्ट होना चाहिए, लेकिन मैं परफेक्ट नहीं हूँ। हमें ये सब नहीं बोलना चाहिए, क्या हो अगर ये बाहर आ जाए तो। सुपरमैन की बात सच हुई, हार्ली और बूस्टर को छोड़ के सेंचुरी में सब मारे गए और जो डाटा बैटमैन ने बोला था डिलीट हो जाएगा वो चोरी हो गया। हार्ली और बूस्टर एक दूसरे पर इल्जाम लगा रहे हैं, तो क्या होगा? क्या सारे हीरोज के डार्क सीक्रेट्स बाहर आ जाएंगे या फिर क्राइम करने वाला पकड़ा जाएगा? तो आगे के एपिसोड्स का वेट करना।